तो हेलो फ्रेंड्स, एंड स्वागत है आपका दोबारा हमारे इस यूट्यूब चैनल पे, जो कि है आपका अपना Agriculture Students Academy. तो फ्रेंड्स, अपना जो सब्जेक्ट चल रहा था Agriculture finance and Corporation, इसके हम नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर आज बात करने वाले हैं, जिसका फुल फॉर्म है deposit insurance credit guarantee corporation, DICGC। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जितने भी बैंक इस्टेब्लिश हुए थे, नेशनलाइजेशन हुआ था बैंक का, वर्ल्ड बैंक क्या होता है, एशियन बैंक क्या होता है, टोटल हम यही सब टॉपिक्स को इस सब्जेक्ट में कवर करने वाले हैं। मैंने इसको कवर कर दिया है, प्लीज़ आप उसे ज़रूर जाके हमारे चैनल पर चेकआउट करें। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। पहले तो फ्रेंड्स मैं इसका थोड़ा हिस्ट्री बताऊंगा, उसके बाद इसके फीचर्स बताऊंगा कैसे ये इंपॉर्टेंट है। उसके लास्ट में फ्रेंड्स मैं इसके ऑब्जेक्टिव्स बताऊंगा कि क्या ऑब्जेक्टिव के साथ ये आई थी मार्केट में, या कह सकते हो अब हमारे कंट्री में। तो फ्रेंड्स, ये जो कॉन्सेप्ट है किसी भी लॉस को कम करने का, वो बैंक के द्वारा बहुत ईजिली कह सकते हो या फिर इनिशियल डेज में बहुत ही पुअर था। मतलब इनिशियल डेज में जब भी उनको लॉस कवर करना होता था तो वो के पास कुछ ऐसा स्ट्रैटेजीज नहीं होता थे जिनकी वजह से वो लॉस कवर कर पाए। और ये कब का बात है, 1946 में। याद हो आपको जब बंगाल में क्राइसिस हुआ था बैंकिंग को लेके 1948 में, अगर आप न्यूज़ जानते होंगे, ठीक है, करंट अफेयर्स, तो आपको पता होगा इसके बारे में। तो उसको लेके जो प्रॉब्लम्स हुए थे उसको ठीक करने के लिए कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने बैंक्स की तरफ कुछ स्टेप्स उठाए, स्ट्रॉन्ग या कह सकते हो वेरी स्ट्रॉन्ग स्टेप्स, जिसकी वजह से कंट्री का इकोनॉमिक कंडीशन बेहतर हो सके। उस समय क्वेश्चन ये अराइज होता था फ्रेंड्स कि 1948, 1949 में एक साल बाद ये डिसाइड किया गया कि जो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होगी वो एक कह सकते हो आप इंस्पेक्शन करेगी बैंक्स का कि कोई भी सस्पेंशन या प्रॉब्लम तो नहीं है बैंक्स में, क्या कारण है जिसकी वजह से बैंक इतना लॉस फेस कर रही है और इकोनॉमिक कंडीशन दिन प्रतिदिन साल दर साल घटते जा रहा है हमारे इंडिया में। तो ईयर 1950 में क्या हुआ, रूरल बैंकिंग इंक्वायरी कमेटी ने इस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट किया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तो इस आइडिया को लाया था, लेकिन रूरल बैंकिंग इंक्वायरी कमेटी ने इस कॉन्सेप्ट को सपोर्ट किया। नेक्स्ट, ये फ्रेंड्स की एक बहुत ही सीरियस थॉट था, ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, जब पलाई सेंट्रल बैंक लिमिटेड का क्रैश हुआ था, यानी कि वो डूब गई थी, या लक्ष्मी बैंक लिमिटेड, ये दोनों जो बैंक है ये जब क्रैश हुए था, क्रैश मतलब टूट जाना, बिखर जाना, डूब जाना, लॉस होना बहुत ज़्यादा, नाइनटीन सिक्सटीज़ में, ठीक है, उन्होंने ये सर्वे में पाया नेक्स्ट पॉइंट ये फ्रेंड्स, उसके बाद क्या हुआ, deposit insurance corporation DIC bill जो है उसको इंट्रोड्यूस किया गया पार्लियामेंट में अगस्त 21 1961 में। ओके, नेक्स्ट ये फ्रेंड्स कि ये जब बिल पास हो गया ना पार्लियामेंट में, तो प्रेसिडेंट ने दिसंबर 7 1961 को इस Deposit Insurance एक्ट को एज साइन करके ये डिक्लेयर कर दिया कि जनवरी फर्स्ट 1962 से इसे लागू किया जाएगा। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट ये फ्रेंड्स कि इस Deposit Insurance स्कीम में इनिशियली ये सिर्फ कॉमर्शियल बैंक के लिए ही फंक्शनिंग था, मतलब सिर्फ कॉमर्शियल बैंक द्वारा ही यूज किया जाता था। ओके, जिसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और कुछ अदर कॉमर्शियल बैंक्स आते थे और उनके ब्रांचेस, ठीक है, फॉरेन बैंक्स भी हो सकते हैं जो इंडिया में ऑपरेट हो रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं फ्रेंड्स, जो अपना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है फ्रेंड्स, उसने पब्लिक लिमिटेड कंपनी को भी प्रमोट करना स्टार्ट कर दिया। कब? जनवरी 14 1971 से, जी-, जिनका उन्होंने नाम रखा credit guarantee corporation of India limited, CGCI। Okay, आगे फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। ये जो फ्रेंड्स CGS जो है Credit guarantee स्कीम, ये बहुत ही ज़्यादा भरोसेमंद या कह सकते हो ईमानदारी से अपना काम करने लगी किसी भी credit guarantee corporation of India limited में। इनका मेन एम ये था कि जो भी कॉमर्शियल बैंक्स है ना, उनको इंकरेज करना, उनको और सपोर्टिव सपोर्ट करना कि जो भी उनके क्रेडिट नीड्स होते हैं, लोन्स या अदर फाइनेंशियल कंडीशंस जो होते हैं, उनको नेगलेक्ट ना किया जाए। उनके जो भी नीड्स हैं, फाइनेंशियल नीड्स, उनको नेगलेक्ट ना करके स्पेशली वीकर सेक्शंस के लिए बूस्टअप दिया जाए, ताकि जो भी सोसाइटी इंगेज है नॉन इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ में, उनको भी लोन मिल सके, साथ ही साथ इकोनॉमिक ग्रोथ हो सके कंट्री का। सीधी सी बात है, अगर स्मॉल एंटरप्राइजेस को लोन मिलेगा, टाइम पे वो रिपे कर पाएँगे और साथ ही साथ उनका मुनाफा भी हो पाएगा, तो कहीं ना कहीं डेवलपमेंट होगा कंट्री में। ऑल ओवर इस पॉइंट में ये बताया गया है जो इनके प्रायोरिटी सेक्टर्स थे। ठीक है, एग्जाम्पल से मैं बता दिया हूँ। अब आता है फ्रेंड्स कि DICGC कब स्टैब्लिश हुआ था, उसके बारे में यहाँ बताया, इसलिए मैंने यहाँ दो स्टार मार्क दिया है। ओके, ये ऊपर जो मैंने बताया वो होने के बाद फ्रेंड्स क्या हुआ कि इसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स कि एक ओवरव्यू लाया गया। ठीक है, जो भी फंक्शंस कर रहे थे DIC या CGCI द्वारा ऑर्गेनाइजेशन जो बनाया गया था, वो Credit guarantee प्रोवाइड कर रहे हैं कि नहीं। ठीक है, present deposit insurance and credit guarantee corporation के तहत ठीक है, मैं सिंपल से समझाता हूँ, ऐसा आपको समझ में नहीं आया होगा। देखिए DIC और CGCI जो है ना फ्रेंड्स, उसको ओवरव्यू करने के लिए, मतलब ये ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं, क्या इनका जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो फुलफिल हो रहा है या नहीं, ये इन बातों का ध्यान रखने के लिए deposit insurance and credit guarantee corporation को एग्जिस्टेंस में लाया गया। कब? जुलाई 15 1978 में। मैंने डेट मेंशन रेड से मार्कर से इसलिए किए हैं ताकि आपको वो याद रहे, वो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और किस लिए इंपॉर्टेंट है ये बात को बहुत ज़्यादा ध्यान से नोटिस करें, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आते हैं फ्रेंड्स अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। उसके बाद क्या हुआ फ्रेंड्स, जो अपना Deposit Insurance एक्ट था 1961 वाला, याद होगा आपको जो मैंने ऊपर पढ़ाया है, वो चेंज हो गया। ठीक है, उसका नाम चेंज करके उसको उसका नाम रख दिया गया deposit insurance and credit guarantee corporation act 1961। ठीक है, वहाँ पे चेंज होके यहाँ ये चेंज हो गया। इस बात का ध्यान रखें, क्वेश्चन आ सकता है कि Deposit Insurance एक्ट 1961 जब चेंज किया गया था, क्या DICGC आने के बाद, तो उसका क्या नाम हो गया था, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, प्लीज़ इसे नोट डाउन जरूर करें। अब आता है फ्रेंड्स लीगल फ्रेमवर्क पे, मतलब ये काम कैसे करता है, क्या ज़रूरत है इसको लाने का, और ऑब्जेक्टिव्स आखिरी में बताऊंगा। तो फंक्शन DICG का ये था फ्रेंड्स कि वो गवर्न करती थी, ठीक है, मतलब कि वो प्रोवाइड करती थी जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस द्वारा बैंक्स या DIC, ठीक है, वो काम कर रही है कि नहीं, किसके under, deposit insurance and credit guarantee corporation act के अंदर, जो कि 1961 में आया था। ठीक, अच्छा आगे बढ़ते हैं। जो फ्रेंड्स अपना deposit insurance and credit guarantee corporation general religions था, उनका मेन ऑब्जेक्टिव था कि मेंटेन करना बैलेंस बैंक के बीच में और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बीच में। ठीक है, ओके, आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। आते हैं फ्रेंड्स इसके ऑब्जेक्टिव पे, जो लास्ट टॉपिक है, इसके बाद खत्म हो जाएगा ये वीडियो लेक्चर। तो फ्रेंड्स ऑब्जेक्टिव्स पे आते हैं। ऑब्जेक्टिव सिंपली ये है ना फ्रेंड्स कि ये DICG से जो था वो कंट्रीब्यूट करता था स्टेबिलिटी, ठीक है, और साथ ही साथ पब्लिक का जो कॉन्फिडेंस है वो गेन करता था। किसके लिए? बैंकिंग सिस्टम के लिए, जो उनको Deposit Insurance या कह सकते हो loan, credit, small deposit, borrowers, ये सब दे सके। सिंपली कहो तो लोन या फिर अदर फाइनेंशियल बेसिस पे उनको हेल्प कर सके। ठीक है, अब आते हैं इसके कुछ पॉइंट्स पे। पहला ऑब्जेक्टिव ये था friends, to ensure financial stability, मतलब वो बैंक, ठीक है, बैंक मैं बताता हूँ, वो बैंक फाइनेंशियली स्टेबल है कि नहीं, उसमें कोई लॉस तो नहीं हो रहा है, लॉस हो रहा है तो कैसे हो रहा है, ये सब पॉइंट को देखना ये DICGC का काम था। Second point, to infuse confidence in the banking system. Infuse confidence मतलब देखिए ऐसा होता है कि जब एग्जामिनेशन पास आने लगते हैं आप सब स्टूडेंट्स के, तो आप कहीं ना कहीं नर्वस होने लगते हो कि कौन सा पेपर आएगा, कितने क्वेश्चंस रहेंगे, कैसे क्वेश्चंस रहेंगे, सब्जेक्टिव रहेंगे, ऑब्जेक्टिव रहेंगे, वगैरह वगैरह, मन में बहुत सारे डाउट्स आते हैं, ठीक है। ये डाउट्स को क्लियर करने के लिए जब टीचर्स आपको कॉन्फिडेंस देते हैं कि ये क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है वगैरह वगैरह, टीचर्स या फ्रेंड्स या वीडियो जिससे आपको पता चले, आपको जब पता चलता है कि ये क्वेश्चन आएगा तो एक तरह से आपको बूस्टअप मिलता है। इसका मतलब हुआ आपको एक इन्फ्यूज़ किया जाता है, आप में एक इन्फ्यूज़ कॉन्फिडेंस दिया जाता है ताकि आप एग्जामिनेशन अच्छी तरह से दे पाओ। सेकंड पॉइंट ये कहना चाह रहा है simply. Third point, to help mobilise deposits, मतलब कि टू प्रोवाइड एक्टिव सर्विस, मतलब कि कहते हैं ना कि जब भी हम बैंक में कोई भी काम के लिए जाते हैं, ठीक है, या बैंक किसी भी काम के लिए आरबीआई को अप्रोच करता है या किसी अदर प्राइवेट सेक्टर को अप्रोच करता है, तो होता है ना सुस्त जैसा काम कर रहे हैं, आज कर रहे हैं कल देंगे, कल नहीं परसों, परसों नहीं तरसों, मतलब ऐसा करते हैं एक महीना, फिर दो महीना, छः महीना, एक साल गुजर गया। तो कहते हैं ना एक्टिवनेस होना चाहिए, वो सुस्त नहीं फुर्तीला होना चाहिए वो बैंक या जो भी सर्विस है प्रोवाइड किया जा रहा है बैंक द्वारा फार्मर को या किसी DICGC scheme द्वारा बैंक को, जो भी है एक्टिवनेस होना चाहिए, फुर्तीले होने चाहिए, ठीक है, किसी भी काम को लेके। ओके, तो यही इसके ऑब्जेक्टिव है फ्रेंड। आज तक के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन हिट कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप पेज से पूछें और हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करें, जिससे आपको डेली एमसीक्यूज क्वेश्चंस मिलते रहेंगे इस सब्जेक्ट या अदर कॉम्पिटेटिव सब्जेक्ट्स के। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए सी टाटा, बाय बाय।